Hello traders and welcome to the studio members. इधर लास्ट जनवरी एंड फरवरी, यूँ कहें कि 2023 फर्स्ट जनवरी से लेकर के अभी तक जितने भी ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किए उसका एक तरह से पूरा लेज़र है, पूरा प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट है। कब कितना फंड हमने ऐड किया, कब कितना लॉस किया है, कितना प्रॉफिट कितना किया है। एंड अगर हमें सही से याद है तो लास्ट जनवरी में कॉन्टीन्यूस हमने 4 या 5 दिन लगातार लॉस किया, मतलब पूरे वीक हमने सिर्फ लॉस ही किया है। और इधर क्या है कि 3 या 2 दिन भी अगर कोई कंटिन्यू लॉस कर लेता तो वो डीमोटिवेट हो जाता है बिल्कुल, उसको लगता है कि हमको तो कुछ आता ही नहीं है, हम क्या कर रहे हैं। मतलब ये नहीं है कि मार्केट को हम ब्लेम करें या मार्केट ही अच्छी नहीं चल रही तो हम उसमें क्या कर सकते हैं। 3 ट्रेड लॉस में गए, फटाक से स्ट्रेटजी चेंज, फटाक से अपना सेगमेंट चेंज कर दिया कि यहाँ तो पैसा नहीं बनता दूसरे सेगमेंट में चलते हैं, वहाँ पर नहीं बना तो दूसरे सेगमेंट में चलते हैं। इसको देखने की कोशिश कीजिएगा, हम प्रॉफिट में हैं या लॉस में, ये तो चलिए दूसरी चीज़ होगी, वो तो पता चल ही जाएगा। मेन चीज़ क्या है ये सब शो करने का कि जो भी हम लॉस या प्रॉफिट करें उसके बीच में फ़र्क कितना है। लॉगिन कर लेते हैं फटाक से अपने अकाउंट पर, एस्प्रेसो यहाँ पर प्री लॉगिन है एंड एंटर करते हैं। ओके, सो यहाँ से शायद लिमिट में या पोजीशन बुक ओपन करते हैं, पोजीशन में नहीं, हमें लिमिट में जाना होगा। सो लिमिट में चलते हैं। ये अभी की लिमिट है अपनी 1,77,700 के आसपास की कुछ अपनी लिमिट है, मतलब इतना अकाउंट में बैलेंस इस वक्त का है, क्योंकि अभी विड्रॉल मारा 2 दिन पहले हमने। सो लेज़र यहाँ से ओपन कर लेते हैं एंड लेज़र, ठीक है। <clears throat> सो ये पूरा स्टेटमेंट है अपना वन लाख ट्वेंटी, ये देखिए सबसे अप साइड की ये वाली जो एंट्री है 1,20,000 का ये तो विड्रॉल है अपना, एंड एक नाइन नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड का, ओके साइड रेट्स हैं। सो यहाँ पर जल्दी से रिफ़्रेश कर लेते हैं एंड रिफ़्रेश करने के बाद में डेट सेलेक्ट कर लेंगे। डेट हमें चाहिए फर्स्ट जनवरी से लेकर के। So 1 2 okay date select करते हैं two thousand twenty three, two thousand twenty three हो गया एंड फर्स्ट जनवरी, फर्स्ट फर्स्ट, ओके ठीक है। ये पूरा डाटा अपने पास है। अब इसमें एक एक एंट्री अपनी मिलेगी, कब कितना हमारा लॉस हुआ है, कितना क्या प्रॉफिट हुआ है, एक एक चीज़ समझ में आ जाएगी। अभी जो बात हम बोल रहे थे आपसे कि जब हम लॉस करें, जब हम प्रॉफिट करें तो उसमें रिस्क और मनी मैनेजमेंट क्या है, क्योंकि सिस्टम एक ही है अपना, सिंपल सा सिस्टम है, बिल्कुल बेसिक सा सिस्टम है। हायर टाइम फ्रेम पर मार्किंग करो, लोअर टाइम फ्रेम पर आकर के अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो। अब जितनी भी एनालिसिस लगानी है, जो भी आपको उसके अंदर टेक्निकल एनालिसिस करनी है, सब इसी दायरे में रह करके करनी है। वीडियो अच्छा लगता है तो उसको लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आई होप कि वीडियो थोड़ा बहुत मोटिवेट आपको करेगा, कुछ सीखने को इस वीडियो से ज़रूर मिलेगा। सो थैंक्स। अब देखिए यहाँ लास्ट अपना थर्टी, थर्टी दिसंबर का, थर्टी दिसंबर मतलब फर्स्ट जनवरी से ये ट्रेड है। हम्म, ये वाला। तो ओपनिंग बैलेंस जो अपना था two lakh seventy one thousand का है। ओके, ये जनवरी मंथ स्टार्ट होने से पहले का ये अपना ओपनिंग बैलेंस है, उसके बाद से अपना ट्रेड वगैरह ये सब स्टार्ट हुआ है। सो थ्री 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 और जो एक चीज़ हम आपको बोल रहे थे, अच्छा वहाँ पर जाने से पहले ये two lakh seventy one thousand, two lakh seventy one, एक दो तीन चार पाँच, टू लैख पाँच, जो पाँच ट्रेडिंग सेशंस में अपना कितना हुआ था, टू लैख सेवेंटी वन है। और यहाँ पर देखिए क्या है, आठ हज़ार रुपये ही अपने बन पाए थे। कितने सेशन में, एक दो तीन चार पाँच, लगभग पाँच चार, हाँ पाँच ट्रेडिंग सेशन में आठ हज़ार रुपये अपने बन पाए थे लगभग लगभग। तो two lakh seventy nine thousand, two lakh seventy nine thousand के अराउंड, हाँ two lakh seventy nine thousand इतना ही था। और बाद में पूरा जो होता है कि मंथ के लास्ट में सारा पैसा जो अकाउंट में शेयर कर दिया जाता है, भेज दिया जाता है। तो उसके बाद से देखिए सारा पैसा two lakh seventy nine thousand account में आ गया। उसके बाद से फिर जो हमने दोबारा ऐड किया है फंड इसके अंदर वन लैख एटी थाउजेंड, तो कुल मिलाकर के क्या है कि वन लैख बचा लिया और बाकी का वन लैख एटी थाउजेंड हमने ऐड कर दिया उसके अंदर वापस से। तो वन लैख एटी थाउजेंड से अब ये आगे की जर्नी है, ये जितना भी है। तो देखिएगा वन लैख एटी थाउजेंड अब ये कितना बना है जा करके। इसमें कुछ एक वो भी हैं, जैसे कि अकाउंट वगैरह आप लोगों ने ओपन किए थे जो हमने बोला था इस प्रोसेस में ओपन करने के लिए, तो उसमें भी थोड़ा बहुत पैसा इसमें हमें शायद मिला था, तो वो भी देखेंगे। जैसे यहाँ पर ये देखिए, हम इस इसकी बात आपसे कर रहे थे, एक दो तीन चार, ये चार दिन लगातार हमको लॉस हुआ था। एक दो तीन, तीन वन वन टू थ्री, एक दो, ओके, ये ये लॉस नहीं है अपना, ये शायद टीडीएस कटा था। हाँ ये टीडीएस कटा है। लगातार जो अपना लॉस हुआ था वो तीन दिन लॉस हुआ है। यहाँ पर देखिए ये पूरा लॉस है, और इसके बाद से फिर धीरे धीरे करके जितने भी थे वो प्रॉफिट्स वगैरह इंक्रीज होते गए। अब इसमें देखिए लॉसेस कितने हुए हैं, एक लॉस, इसके बाद में दो तीन एक दो तीन, लगातार तीन दिन लॉस, इतना सब चलता रहता है। आप लॉस करोगे प्रॉफिट सब चलता रहेगा। अब फिर देखिए धीरे धीरे करके ये लगातार ये एक दो तीन चार, हाँ हम चार दिन इसलिए बोल रहे थे क्योंकि ट्रेड एग्जीक्यूट करने के बावजूद भी जो इस दिन अपना जो प्रॉफिट हुआ था वो one twenty one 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 hundred twenty one rupees का हुआ था। तो इसको भी हमने प्रॉफिट नहीं माना था अपना, हालांकि लॉस नहीं है, ठीक है, but one twenty one rupees का प्रॉफिट था। अब यहाँ से देखिए फिर से प्रॉफिट होना अपना स्टार्ट हुआ लगातार कंटिन्यूअस, जितने भी ट्रेड किए सारे के सारे प्रॉफिट में ही गए थे। अब यहाँ पर जो सबसे बड़ा हमको प्रॉफिट मिला था वो था एटीन थाउजेंड का, ये वाला, और फिर छोटे छोटे प्रॉफिट्स थे, सारे छोटे छोटे प्रॉफिट्स थे। एंड यहाँ पर एक चीज़ और हम देखेंगे कि जो ब्रोकरेज शेयरिंग अपनी हुई थी वो कितनी थी। जैसे ये देखिए यहाँ पर ब्रोकरेज शेयरिंग हुई है अट्ठाईस सौ रुपये हम लोगों को मिले थे, और अट्ठाईस सौ हो गए थे टू थाउजेंड एट हंड्रेड। और इसके बाद में ये क्या है, ब्रोकरेज शेयरिंग कहाँ कहाँ तक मिली है, टूवर्ड, और हाँ ये देखिए सेवनटीन रुपीज़ अपने कट हुए और यहाँ पर भी ये ब्रोकरेज शेयरिंग थी, ब्रोकरेज शेयरिंग जो मिलती है। ओके, सो ये अपना पूरा स्टेटमेंट था। अब देखिए वन लाख एटी थाउजेंड से शुरुआत हुई है और इसके बाद में हम लोग कहाँ तक पहुँचे हैं, वन लाख एटी थाउजेंड को हम लोगों ने कन्वर्ट किया है। जैसे वन लाख एटी थाउजेंड यहाँ से माना शुरुआत हुई और लास्ट में ये गया है two lakh ninety seven thousand rupees तक। और फिर से देखिए ट्वेंटी सेकेंड या ट्वेंटी थर्ड, ट्वेंटी थर्ड को हमने विड्रॉ मारा था one lakh twenty thousand. So one lakh twenty thousand account में आ गए थे, विड्रॉल कर दिया था और इस वक्त जो अकाउंट में पैसा है अपने पास one lakh seventy seven thousand rupees पड़ा हुआ है। नौ हज़ार का प्रॉफिट, उसके बाद में बाईस सौ रुपये, ये बाईस सौ क्या था, हाँ बाईस सौ का प्रॉफिट था, फिर ग्यारह हज़ार, दस हज़ार, बारह हज़ार, तेरह हज़ार, चौदह हज़ार। और जब लॉस हो रहा है तो लॉस भी अपना अमाउंट के साथ में तीन हज़ार का हम ले करके चलते हैं। तो अदरवाइज़ कभी कभी क्या होता है कि लास्ट तक हम निकल नहीं पाते हैं, ना तो प्रॉफिट मिलता है ना लॉस मिलता है। तो ये छोटे छोटे लॉस हैं सब वही है। और ये जो बाईस सौ रुपये का आप ट्रेड देख रहे हो, ये अपना ऑप्शन का ट्रेड था जो लास्ट वीक हमने पब्लिश भी किया था आप लोगों को, है ना। तो एक चीज़ बस देखिएगा, लॉस और प्रॉफिट दोनों चीज़ें चल रही हैं, बट यहाँ पर क्या है टू लैख सेवेंटी वन थाउजेंड, उसमें से हमने टू लैख एटी थाउजेंड सारा पैसा विड्रॉल कर दिया, मतलब वन लाख हमने विड्रॉल कर दिया, और अगेन वन लाख एटी थाउजेंड फिर से ऐड, फंड ऐड किया अपना, और फिर से बढ़ते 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 पहुंचा है two lakh ninety seven thousand तक। और यहाँ पर हमने वापस से इस मंथ अभी दो दिन पहले फिर से वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड को विड्रॉ कर दिया और अभी one lakh seventy seven thousand rupees अपने अकाउंट में पड़े हुए हैं। तो ये ओवरऑल अपना प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट था। अब अच्छा यहाँ पर ये डेट भी देख लीजिए, डेट में थोड़ा सा कंफ्यूज में भी आप हो सकते हो, ये वाली डेट्स आपको कंफ्यूज करेंगे। तो एक्चुअल ट्रेड्स की जो डेट्स हैं वो यहाँ पर इस कॉलम में देखिए दी रखी है ना, सत्ताईस, चौबीस, twenty third, twenty, twenty, nineteen, seventeen, ये सब एक्चुअल डेट्स हैं। आप जाओगे अगर आपको देखना है कि ये जो eleven thousand four hundred thirty rupees का जो ट्रेड है ये किस डेट में हमने किया था, तो ये डेट है ट्वेंटी फोर। अगर ये वीडियो हमने पब्लिश किया तो आपको वहाँ पर मिल जाएगा, जा करके आप देख सकते हो, है ना। कोई भी ट्रेड हम एग्जीक्यूट करें तो डेली के डेली वो ट्रेड हम आप लोगों के साथ कोशिश करते हैं कि हम शेयर कर दिया करें। यूट्यूब पर आपको वीडियो मिल जाएगा किस तरह से कैसे हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं, उसमें आपका एंट्री क्या है, एग्जिट क्या है, स्टॉप लॉस क्या है, किस तरह से ट्रेड एग्जीक्यूट करें, एक एक चीज़ हम चाहते हैं, हम यही कोशिश करते हैं कि वो वहाँ पर पूरी तरह से हम शेयर कर दें। I am sure कि वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। और जैसा हम हर बार बोलते हैं, ऑप्शंस करना है, फ्यूचर्स करना है, बहुत आराम से कीजिए, हम भी करते हैं, लेकिन एक तय समय से पहले या एक, एक प्रॉपर एक प्रैक्टिस से पहले अगर आप उस सेगमेंट में जा करके करने की कोशिश करोगे तो सिवाय लॉस का कुछ होगा नहीं। मेरी बात को आप कहीं नोट करके रख सकते हो अपने सामने। पहले कोशिश करो पूरी तरह से फोकस्ड होने की कोशिश करो प्राइस एक्शन पर, कि प्राइस एक्शन एक बार हाथ में पकड़ में आ जाए तो फिर हम किसी भी स्टॉक को, किसी भी सेगमेंट को ट्रेड कर सकते हैं, किसी भी सेगमेंट को। रिलायंस था, हमें मालूम है कि इसके अंदर ग्रीन कैंडल ही आज के दिन में फॉर्म होगी, सिर्फ ग्रीन कैंडल फॉर्म होगी, लेकिन ग्रीन कैंडल आप देखोगे डे टाइम फ्रेम पर रिलायंस अभी चार्ट क्लोज नहीं हुआ है, ये रेड ग्रीन कैंडल ही बनेगी रिलायंस के अंदर, लेकिन फिर भी इसके अंदर एंट्री के कोई कंफर्मेशन नहीं, तो आज कोई ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं हुआ अपना। जस्ट सिर्फ यही प्रयास कीजिए कि एक बार आप सीख जाओ, एक बार प्राइस एक्शन आपको पकड़ में आ जाए, प्राइस एक्शन के ऊपर आप ट्रेड एग्जीक्यूट करने लग जाओ, फिर आप ऑप्शन और फ्यूचर तो छोड़ो, आप करेंसी जाकर के ट्रेड कर सकते हो। लेकिन बड़े बड़े लॉस करने से अच्छा, सेगमेंट्स चेंज करके बड़े बड़े लॉस करने से अच्छा चुपचाप स्टॉक्स के ऊपर काम करो। स्टॉक से बेहतर प्राइस एक्शन आप किसी भी सेगमेंट में सीख नहीं सकते, इस चीज़ को मान लीजिए। चलिए आज के वीडियो हम लोग यहीं पर क्लोज करते हैं। थैंक्स एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में। एंड कल तो सैटरडे संडे, तो मंडे को ही आई होप कि हम लोग मंडे को अगर कोई ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं तो आप लोगों के साथ हम शेयर करेंगे उसको, और इधर सैटरडे या संडे को एक Class Recording हम अपनी शेयर करेंगे, आप लोग उसको देख सकते हो। So thanks and we will meet again.